आज की अपनी इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं चॉंप की थियोरी ओफ लैंग्विज अक्यूजिशन ओफ इंग्लिस लैंग्विज यह जो टॉपिक है हमारे इंग्लिस पेड़ागोजी का एक इंपॉर्टन टॉपिक है मैं इस वीडियो में कोशिश करूँगे आपक किसी भी teaching examination के लिए और इसके अलावा केंद्रे विद्याले संगठन के जितने भी teaching examination है यह फिर आर्मी पब्लिक स्कूल का examination ना वोदे विद्याले का examination है हर teaching examination के लिए जहाँ पे English पेड़ागोजी का section है उसके लिए बहुत इंपॉर्टन टॉपिक है पेड़ागोजी के अ पहले बता दूँ मैं आपको कि जो इंग्लिस पेडागोजी है एक जितने भी स्टेट भी है उसमें कम से कम 12-15 कोश्चन पूछे जाते हैं लेंग्विज पेडागोजी के सेक्शन में और आज की इस वीडियो हम लोग डिस्कुस करनेंगे चॉंप की ट्योरी ऑफ लेंग्व विचार या फिर अपने मैसेज को एक्सप्रेस करता है और लैंग्विज टीचिंग जो होती है सम्हाव डिफिकल्ट टास्क होती है बेसिकली कंडिशन किया जाता है जब बाइद नेचर ऑफ तब सब्जिक्ट लैंग्विज टीचिंग हेल्प करती है एक एक हिंदी सीख रहा है या गुजराती सीख रहा है कोई भी लैंग्विज सीख रहा है और जब वो स्कूल जाता है तो सब्पोज वो इंग्लिस मीडिय में जा रहा है तो लैंग्विज वो यहाँ पर वो अक्विजिशन यानि की अक्वाइर करता है उस लैंग्विज को ग्रह language as well as to produce and use words and sentence to communicate is known as language acquisition. तो ऐसा एक process जिससे कोई भी human क्या करता है एक capacity को acquire करता है जिससे वो क्या करेगा कि उसके उसको बोल पाएगा या perceive कर पाएगा या comprehensive कर पाएगा एक language को उसे produce करने के लिए जो words और sentence का इसमाल करता है उसे communicate करने के लिए अपने language को उसे कहा जाता है language acquisition. non humans जो होते हैं यानि कि जो जानवर होते हैं पौधे होते हैं वो अपने communication language के थुरू नहीं करते हैं तो एक बहुत ही यहाँ पर essential human traits है so usually refer की जाती है first language acquisition this is distinguished from the second language acquisition तो जो second language सीखी जाती है हमारी जो first language यानि कि जो हमारी mother tongue होती है वो अपने आप acquire हो जाता है by the nature लेकिन second language को acquisition की जरत पड़ती है क्योंकि वो हम अपने घर में usually इस्तमाल नहीं करते हैं जब हम school जाते हैं तो वो सीखते हैं English एक second language है जो deal करती है with the acquisition in both children and adults of additional language with an entirely different script compound and complexities of true foreign language literacy तो जो acquisition वाली language है यानि कि English language है तो ये बिलकुली अलग इसकी script होती है जैसे कि आप Hindi पढ़ते हो और English पढ़ते हो तो दोनों की script भी अलग होती है और दोनों को सीखने के लिए बहुत अलग-अलग complex होते हैं जब आप कोई नहीं language को सीखते हो जेनरल अप्रोचस देख लेते हैं जेनरल अप्रोचस ओफ लैंग्विज अक्यूजिशन तो जेनरल अप्रोच क्या है तो पहला है पहला जो अप्रोच है वो social interactionist theory इसको इस तरह से भी कहा जाता है कि social interactionism यह explanation है language development का जो emphasize करता है role of social interaction between the developing child and linguistically knowledgeable adult मतलब एक बच्चा जो कि सीख रहा है जिसकी language develop हो रही है और एक वो जिससे language की समझ हो चकी है उसके बीच का जो interaction है उसके बीच में और बेस होता है largely on the socio-cultural theory of the soviest psychologist जैसे कि लेव वाइगोट्स की ने बताया कि according to him social interaction जो होता है वो बहुत ही important role play करता है in the learning process जो कि proposed किया जाता है zone of proximal development जहां पर learner construct करता है एक new language को through the social आपने लिव वाइगोट्स की की theory already पर रखी होगी कि लिव वाइगोट्स की theory क्या है बताती है zone of practical development की बारे में जहां पर learner क्या करता है construct करता है अब जो आपरोच होता है language acquisition का वो emphasize करता है जो children होता है वो condition करता है और language learn करता है by this tumulus response pattern with which it's sometimes confused the social interactionist approaches rest of the premises of social cognitive model emphasizing the child's construction of social world which then serves as the context of language development तो जो social world होता है वहाँ पर बच्चा construction करता है construct करता social world जिसके अंदर क्या करता है वो serve करता है ऐसी context को जो language development के अंदर आते है आगे है relational दूसरा जो theory है वो है relational frame theory जिससे rft भी कहा जाता है यह psychological theory है human language की जिसमें जिसको develop किया गया था originally steven c highs के द्वारा जो कि university of Nevada के थे रिनो ने extend किया था और research किया था notably डर्मॉंट और बैरनिस हॉल्मोस गेंट university दोनोंने मिलकर सबने मिलकर से ज्यादा इसके उपर research किया और यह theory जो होती है वो argue करती है कि जो building block of human language होता है वो higher cognition in relating मतलब यहां जो किसी भी language का building block होता है वो क्या होता है higher cognition in relating with the human ability to create bi-directional links between things मतलब किस तरह से एक बच्चा या फिर एक human दो चीजों को link करता है यह उस पर depend करता है कि वो language कैसे और किस तरह से सीख रहा है अब human ability जो होता है वो to create bi-directional links between things यह theory argue करता है कि जो natural human language होता है वो typically specifies होता है not just the strength तो यह theory यह भी बताती है कि जो language होता है वो typically specify होता है not just the strength of link between stimuli but also the type of relationship as well as dimension along with they are not to be related और यह focus करता है कि जो humans होते हैं वो एक language को कैसे learn करते हैं मतलब की communication communication कैसी है उस हिसाब से language learn होती है through the interaction with the environment and is based on philosophical approach is referred to as functional contextualism अगला जो term है वो है emergentism अब emergentism क्या है यह belief करता है emergence की उपर मतलब जो whole is greater than the sum of the parts जो पूरा जो उसका माना है कि जो पूरी चीज़े हैं उसी का एक छोटा सा part है मतलब कि meaning whole has properties its part do not है मतलब जो पूरे की जो एक property होती है वो एक part में वो property नहीं आ सकती एसा यह एसी यह theory का topic मानता है अब यह जो property होती है यह बताती है कि एक system is said to be emergent if it is new outcome of some other properties of the system and their interaction while it is itself different from them कि यह बताती है कि जो outcome होती है किसी properties का और पूरे system का और उसके interaction का तो यह यहाँ पर क्या होता है कि अगर एक part से interaction की जाए और पूरे से system से की जाए तो दोनों के बीच में क्या different होता और यह property जो होती है यह identical नहीं होती है with reducible to or reducible from the other properties John Stuart or Mill outlined his version of emergentism in the system of logic according to Mill emergent properties are not subject to this law but instant amount of more than the sum of properties of their parts तो Mill का मानना था कि emergent property जो होती है वो कोई subject नहीं है इस law के लिए but उसके जगह पर जो amount है वो बहुत ज़्यादा है जो sum of properties of their parts now language acquisition device यानि के L.A.D. आपने नाम सुना होगा language acquisition device का यह क्या है एक hypothetical module है human mind का human mind posited to account for children's innate predisposition of all language acquisition so it was first proposed by Norm Chomsky तो Norm Chomsky ने पहली बार से proposed किया था L.A.D. को यानि के language acquisition device को तो आपको one mark की question हमेसा पूछी जाती है किसने language acquisition device को के बारे में बताया था तो पहली बार बात करी थी किसने Norm Chomsky ने तो आप ये नाम बलकुल याद रखना आप ये question बार बार रहता है he was the American linguistic कौन थे ये? American linguistic थे philosopher थे cognitive scientist थे historian और social critic he is also known as the father of modern linguistics के नाम से भी ने जाना जाता है और he is also a major figure of analytic philosophy and one of the founder of the field of cognitive science तो एक बहुत founder थे cognitive science के भी इनको माना जाता है और LAT का जो concept है is an instinctive mental capacity which enables an infant to acquire and produce language एक छोटा बच्चा यानि कि नवजात बच्चा किस तरह से acquire करता है और produce करता है यानि कि deliver करता है एक language को यह theory asserts करती है that humans are born with artistic or innate facility for acquiring language तो theory का यह माना है कि जो human होता है वो जन्म से यानि पैदाईशी language को ग्रहन करने की जो चमता होती है उसमें बच्चे में already होती है it is a component of the nativist theory of language nativist theory is a view that certain skill or ability are native or hard weird into the brain at birth तो यह ऐसा मानता है कि एक component होती है जो nativist theory of language मानती है कि जो एक skill होती है जो ability होती है जो native और hard weird हमारे जो बच्चों के brain होती उसमें होती है and this is in contrast to epic racism the blank state of tabula rasa black state जिसको माना जाता है खाली slate होता है या फिर tabula rasa जिसे कहा जाता है जो state करता है कि जो brain होती है has inborn capacity to learning from the environment but does not contain content such as innate beliefs तो brain जो होता है वो already इस हिसाब से systemize होता है इस type से capacity उसकी होती है कि वो environment से language को acquire कर लेता है और गरहन कर लेता है कुछ important question जो related है CHOMS की theory of language acquisition से तो पहला question है कि who proposed the relational frame theory of language acquisition तो relational frame theory of psychological theory है human language की जिसको develop किया था स्टीवन सी हाइस ने और relational frame theory argue करती है कि जो building blocks होते है human language और higher cognition दोनों relate करते हैं आपस में मतलब चेक building block language का है और human language वो higher cognition मतलब कहने का यह मतलब है कि जिस तरह से आप सोचते हो और सीखते हो वो आपकी thinking level यान cognition level को बढ़ाती है और human ability to create bi-directional links between things मतलब दो चीज़ों के बीच में link करना और उसको जोड़ के फिर language develop करना यह human की ability होती है question number two है according to language acquisition theory when there is a lack of sufficient information in the language input there is a universal grammar that applies to which languages तो देखो बच्छो universal grammar जो apply होती है to all human language तो universal grammar क्या है तो according to language acquisition theory there is a lack of sufficient information in a language input so there is a universal grammar that approaches in which languages so universal grammar जो होती है नो हर language में all human languages में use की जाती है what do you mean by language acquisition तो language acquisition is the process in which humans acquire the capacity to perceive and comprehend language as well as to produce and use words and sentences to communicate तो language acquisition का मतलब होता है कि language acquisition एक process है जिससे human acquire करता है उस capacity को जिससे वो language को perceive और comprehend कर सकता है ऐसी जो language की capacity है अक्वायर करने की इससे प्रोड्यूस करता है अपने words को बनाने में और sentence को कमिनिकेट करने में question number 4 what does language acquisition refer language acquisition क्या refer करता है so language acquisition refers to the process of learning a native or a second language because of innate capacity of the human brain ये जो होता है language acquisition का मतलब ये होता है हम लोग second language क्यों पढ़ते हैं हमारा जो brain होता है वो already उसके अंदर capacity होती है innate capacity होती होती है human brain की कि वो अपने जो एक mother tongue है यानि कि जो first language है उसके अलावा भी language एक उसको सीखने की उसके अंदर capacity होती है question number 5 when does language acquisition occur language acquisition कब होता है किस अवस्था में होता है language acquisition occurs only when the child has exposure to the language language acquisition तभी होगा जब एक बच्चा जो होता है एक नई language के साथ exposure उसे मिलता है तो ये language acquisition होता है एक बच्चे में तो बच्चो ये था हमारा Chomsky की थियोरी language acquisition के बारे में आई हो आपको ये थियोरी समझ में आई होगी और ये English pedagogy का बहुत ही important section है जिसके जो pedagogy का section 12 to 15 marks के seated में और दूसरी भी TED exam में पूछे जाते है और ये topic important है आपके KVS, NVS, Army Public School और जितने भी teaching examination सभी के लिए ये topic important है English pedagogy section के अंदर आता है कोई पे doubt है तो comment section में आप पूछ सकते हो और अगर future में आप किस तरह के topics की वीडियो चाहते हूँ वो भी आप comment में लिखोगे तो मैं specialized उस topic की वीडियो आपको provide करा दूँगी तो मिलते हैं जल्दी ही next video में तब तक के लिए don't forget to like, share and subscribe and thanks for watching